Hi, I am Sushmita Banerjee. दोस्तों, हम सभी किसी ना किसी relationship में बंधे हुए हैं और हम ये नहीं कह सकते कि हमारा सबके साथ अच्छा रिलेशन है। तो आज मैं आपको छह चीज़ें बताऊंगी जो कि हर एक relationship में होना चाहिए, चाहे वो आपका लाइफ पार्टनर हो, फैमिली मेम्बर्स हो या फ्रेंड्स। इन tips को फॉलो करने से आपका सबके साथ relationship अच्छा हो जाएगा। पिछली बार मैंने रेप के रीजंस के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, तो आपको वो वीडियो ऊपर आई बटन में मिल जाएगी, आप जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का वीडियो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ट्रस्ट। दोस्तों, एक एक्सपेरिमेंट पे ये देखा गया है कि अगर किसी relationship में प्यार ना हो लेकिन भरोसा हो तो वो रिलेशन अच्छे से टिक जाता है, लेकिन जहाँ पे प्यार हो पर भरोसा नहीं हो वो रिलेशन कभी ना कभी टूट जाता है। तो इसलिए किसी भी relationship में ट्रस्ट सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अंडरस्टैंडिंग। ज़्यादातर लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि जैसे हम सोचते हैं दूसरा इंसान भी वैसा ही सोचे, और जब सोच नहीं मिलती तो हम झगड़ा करते हैं। तो पहले तो इस बात को समझो कि सबकी सोच एक नहीं होती, तो बगैर कोई आर्गुमेंट के आप खुद को उनकी जगह पे रख के सोचो। तो दूसरों को अच्छे से समझने से ना प्रॉब्लम्स बहुत कम हो जाती है। रिस्पेक्ट। कई बार हम लोगों को ना टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं और जब रियलाइजेशन होती है तो बहुत देर हो जाती है। तो हमेशा हर एक इंसान को रिस्पेक्ट करो, चाहे वो आपसे बड़े हो या छोटे। लॉयल्टी। एक दूसरे से लॉयल रहना अच्छे relationship की निशानी होती है। लव। अब प्यार तो हर एक relationship में कंपलसरी है, इसके बारे में आपको ही बहुत पता है। सो आई डोंट थिंक इस पॉइंट को ज़्यादा एलाबोरेट करने की ज़रूरत है। सरप्राइजेस। सरप्राइज किससे पसंद नहीं होती, तो आप कभी ना कभी अपने डियर वंस को छोटे या बड़े सरप्राइज दे सकते हो, चाहे वो एक महंगी चीज़ हो, एक छोटा सा फूल हो, हैंड रिटन कार्ड या नोट हो, कोई डीआईवाई हो या फिर कभी उनको घूमने ले जाना हो। आप अपने हिसाब से कोई भी सरप्राइज़ दे सकते हो। खास करके अगर कोई आपसे गुस्सा हो तो वहाँ पे सरप्राइज़ आग बुझाने की तरह काम करती है। तो दोस्तों, ये tips आपके relationship को और भी स्ट्रांग बना देगी।
सिर्फ रिलेशन बनाने से नहीं होता, रिलेशन निभाना भी पड़ता है। इसमें किसी बड़ी सी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, छोटे छोटे एफर्ट्स डालना ही काफ़ी होता है। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूसडे और सैटरडे को। Good bye and have a fruitful relationship.